लोग अकसर हमारी हेलप लाइन पर पपीज के लिए कॉल करते हैं और उनकी हमेशा एक ही रिक्वेस्ट रहती है कि सर, मैम इन्हें अडॉप्ट करवा दीजें लेकिन ऐसी हर कॉल पर आक्शन लेना हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो पाता तो यदि आप भी हमसे या किसी और और ओगनाइजेशन से ऐसी किसी मदद मागने के लिए कॉल करें तो रुखिए और इस वीडियो को देखिए जब एक मादा डॉग बच्चे डिलिवर करती है तो कही ना कहीं इस बात की बहुत आशंका होती है कि वह अपने बच्चों को छोड़ देगी अब ऐसा करने के कई कारण है हो सकता है कि वह अस्वस्त हो या लेबर टाइम उसके लिए बहुत स्ट्रेस्पल रहा हो या उसके लिटर का कोई पपी इतना कमजोर है कि उसकी देखभाल करना व्यर्थ होगा या कारण उसका सिर्फ पहली बार मा बनना भी हो सकता है आपको पपीज मिलने का एक कारण ये भी हो सकता है कि शायद उनकी बिचारी मा किसी आक्सिडेंट का शिकार हो गई है या फिर उन्हें किसी ने रिलोकेट किया है यानि कि अपनी जगा से उठाकर इधर उधर छोड दिया तो आएए अब ये जानते हैं कि ऐसी सिच्वेशन में आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए पपीज मिलने पर सबसे पहले ये सुनिश्चित कर ले कि क्या उनकी मा आसपास ही तो नहीं है आज पड़ो उसके लोगों से पूछ कर पपीज और उनकी मा के बारे में जा कर तो नहीं है हो सकता है कि वो आसपास ही हो अगर आपने ये सब कर लिया तो आएए अगले स्टेप पे चलते हैं पपीज को री लोकेट कीजिए जी हां आपको पपीज जहां भी मिले हैं उन्हें वहीं ना छोड़कर एक सुरक्षि जगा ले जाए जहां पे उन्हें साथ ही वो जगा गर्म हो और सूखी हो ताकि उन्हें ठंड ना लगे इसके लिए आप उनकी जगा पर एक कंबल या बोरी भी बिचा सकते हैं पपीज को क्लीन कीजिए यू तो मादा डॉग अपने पपीज को चाड़ चाड़ करी साफ कर देती है लेकिन रोड पे रहते रहते उन्हें कई प्रकार की टिक्स या फ्लीज हो सकती है इसके लिए आप वेट से उनके लिए आंटी टिक या आंटी फ्ली ग्रूमें किट ल लगे बारिश के मौसम में उन्हें नहलाना सही नहीं है अब आते हैं खाने पीने पे नवजात पपीज या तो सोते रहते हैं या खाते रहते हैं उन्हें खिलाना एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है जिस पर थोड़ा ध्यान देना पड़ता है हर नवजात बच्चे के लिए उसकी मा का दूद बहुत इंपॉर्ण होता है बिन मा के पपीज के लिए बाजार में ऐसे कई प्रोड़क्स हैं जो मा के दूद की कभी पूरा करते हैं याद रखें कि नवजात पपीज को गाय अब भैस का दूद डारेक्ली ना पिलाया जाए क्योंकि ये उनके पे काटे लग जाते हैं इसका मतलब यह है कि आप वो बॉटल छोड़के बोल से खाने के लिए रेडी है आप उन्हें किसी बोल में सॉफ्ट या सेमी सॉलिड फूड दे सकते हैं जब पपीज चार से छे वीक्स के हो जाते हैं तो वो चलने या भागने योगे हो जाते हैं तीन बार ही खाना दे ज्यादा खाना देने से उन्हें समक इशूज हो सकते हैं अब पपीज को खिला पिला तो दिया पर क्या वो वाकई स्वस्थ हैं यह जानने के लिए हमें जबरूरत होगी रेगुलर मेडिकल हेल्प्स की नफजाज पपीज में आंटी बॉडी अभी तरह से बनी नहीं होती है इसकी वज़े से वो जल्द ही बिमारियों का शिकार बन जाते हैं कोशिश करें कि आप उन्हें वेट के पास पांच से छे वीक होने के बाद ही ले जाएं उनके पहले मेडिकल चेक अप के दौरान उनकी डी वामिंग होना बहुत ज़रूरी है अक आप उनकी खुबसूरत फोटोस को सोशल मीडिया पर शेयर भी कर सकते हैं आप उन्हें पॉटी ट्रेन या हाउस ट्रेन जरूर करें जिनसे उनकी अडॉप्शन जल्दी हो सकती है उनके लिए एक परफेक्ट परिवार मिलने में थोड़ा समय जरूर लग सकता है इसलिए यहाँ पर आपकी पेशिंस बहुत माइने रखती है अगर ये वीडियो आपके लिए हेलफुल था तो हमें कॉमेंट्स में बताएए थांक्यू